So it was a normal and good day for us in the market. बहुत अच्छी तरीके से Market ने आज हमारे लेवल्स को रिस्पेक्ट किया। सब कुछ हम डिस्कस करेंगे, कहाँ पे क्या ऐसे हमारा ट्रेड बना नहीं बना, और साथ ही साथ देखेंगे कल यानी कि ट्वेंटी सेवेंथ ऑफ फरवरी को हम किस तरह से Market में ट्रेड करेंगे, कौन सा इंपॉर्टेंट लेवल्स होने वाला है हमारे Market के लिए, कौन सा कौन सा जगह पे हम ट्रेड कर सकते हैं और निफ्टी और बैंक निफ्टी में हम दोनों में कैसे ट्रेड करेंगे। तो hey everyone, welcome back to my YouTube channel the Bengal trader. I hope you guys are doing well. Okay, first of all bank Nifty में आज हमारा कौन सा ट्रेड बना? आज हमने लाइव में भी आके यही ट्रेड दिया था। यहाँ पे आईसी बना था, आईसी के आसपास से Market एक्टिवेट किया, अच्छी खासा हमें एक पॉइंट देख के जा गया जो कि बैंक निफ्टी में था। निफ्टी में भी आईसी था और वो एक्टिवेट नहीं हुआ, तो सिर्फ और सिर्फ one trade and quality trade बना, वो था बैंक निफ्टी में। ठीक है, बैंक निफ्टी आप लोगों के साथ मैंने लाइव में भी शेयर किया था। इसके ऊपर अगर सस्टेन भी करता है, शायद मैं बाइंग में इंटरेस्टेड ना हूँ because IC भी रहेगा और यहाँ पे भी आईसी है, तो कहीं ना कहीं मैं वेट करूंगा। एक्जैक्टली Market ने अच्छी तरीके से फॉल दिखा दिया। अब कल के लिए Market पे हम कैसे प्लान करेंगे, देखिए सबसे पहले ये चीज़ को मैं हटा दूंगा, बस मैं रेफरेंस के लिए रख रहा हूँ कि आप लोगों को समझ में आए किस तरह से लिक्विडिटी काम करता है। Market यहाँ पे बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी जमा कर दिया है, बहुत ज़्यादा लिक्विडिटी बार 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 आके जमा कर दिया है। अब कल अगर फ्लैट ओपन होता है तो मज़ेदार सिचुएशन बनने वाला है इनकेस अगर कल बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होता है तो। अगर Market कल बैंक निफ्टी फ्लैट ओपन होता है, फ्लैट ओपन होने के बाद यहाँ का जो जोन है, ये जो ये जो लो है, ये बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है। ये वाला लो कौन सा है मैं मार्क कर देता हूँ। I am so sorry for the background noise, पता नहीं किसके घर से कुकर का आवाज आ रहा है, वो भी अभी शाम को, पता नहीं कौन क्या बना रहा है। एनीवे होगा कोई, I am so sorry for the disturbance. Okay, let's focus again कि ये जो जगह है इसके नीचे अगर निकलता है तो मैं एक बार Market को शॉर्ट कर सकता हूँ। कौन सा लेवल हो जाएगा, कहीं ना कहीं forty six thousand five hundred eighteen, forty six thousand five hundred eighteen, जो कि एक राउंड नंबर जैसा भी है फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव हंड्रेड का, तो मजेदार सिचुएशन बन सकता है। कैसे मैं आपको बताता हूँ। अगर Market कल फ्लैट ओपन होता है, ये पूरा एरिया के आसपास ओपन होना ही फ्लैट हम मान के चलेंगे, ये पूरा एरिया के आसपास ओपन होना ही फ्लैट हम मान के चलेंगे। यहाँ पे ओपन हो रहा है मतलब गैप अप नहीं है, तो ये पूरा एरिया के आसपास ओपन होगा तो फ्लैट ही ओपन होगा। हाँ, थोड़ा सा ऊपर ऊपर ओपन होगा तो हमारे लिए अच्छा है, नीचे नीचे ओपन होगा तो हमारे लिए थोड़ा सा मुश्किल सिचुएशन बनेगा। तो अगर ऊपर ऊपर ओपन होता है, फ्लैट ओपन होता है, नीचे आता है, नीचे आने के बाद जैसे forty six thousand five eighteen के नीचे निकलेगा, मैं एक बार शॉर्ट करूंगा Market को। ये जो जोन है फोर ट्वेंटी एट, इसको बहुत ईजिली Market तोड़ सकता है और Market प्रोसीड, प्रोसीड कर सकता है ये लिक्विडिटी एरिया तक, जो कि हो जाएगा तीन सौ बीस से लेके दो सौ अस्सी के आसपास। ये बहुत स्मूथली Market एक बार दिखा सकता है। हाँ, बीच में हो सकता है तोड़ा थोड़ा ऊपर गया फिर आया, क्योंकि हम तो ये तो बोल नहीं सकते स्मूथली आएगा कि ऐसे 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 आएगा, वो पता नहीं होता है, वो रैंडमनेस होता है Market का, जिसका रिस्क हर एक ट्रेडर को बेयर करना पड़ता है। इसीलिए एंट्री बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अगर आप ज्यादा price में एंट्री, मोमेंटम के टाइम पे एंट्री लेंगे तो आप फंस जाएंगे। आपको हमेशा स्लोइश Market पे एंट्री लेना पड़ेगा, because आपका एंट्री होगा, ये देखो फिर से cooker, I am so sorry, तो आपका एंट्री होगा, उसके बाद आपका मोमेंटम जनरेशन होना चाहिए, ठीक है, ओके। तो और मैं अपने वीडियोस को एडिट नहीं करता हूँ, टाइम वेस्ट होता है, तो ये सारा चीज़ें पार्ट ऑफ गेम है, ठीक है, ये भी एक मेरा पार्ट ऑफ गेम है, ओके। तो फ्लैट ओपन होगा, नीचे आएगा फोर्टी सिक्स थाउजेंड फाइव एटीन के नीचे मैं Market को एक बार शॉर्ट कर सकता हूँ इनकेस अगर फ्लैट ओपन होकर बैंक निफ्टी नीचे आता है। थोड़ा सा ऊपर खुल के आएगा ना तो मेरे लिए कॉन्फिडेंस ज्यादा रहेगा। अगर नीचे ओपन होकर आ रहा है तो थोड़ा सा देख लूंगा, हो सकता है तुरंत तोड़ के थोड़ा ऊपर जाके फिर आए, तो ऊपर से शॉर्ट करना ज्यादा प्रेफरेबल रहता है, ठीक है। अब मान के अब देख लेते हैं गैप अप और गैप डाउन पे हम किस तरह से बैंक निफ्टी को फ्लैट ट्रेड करेंगे। और एक चीज़ मैं बोलना भूल गया, अगर फ्लैट ओपन होकर ऊपर जाता है क्या हम बाई करेंगे? मैं तो कभी बाई नहीं करूंगा जब तक Market 800 के ऊपर अब नहीं निकलता, इंटरनल स्ट्रक्चर में फंसने वाला है, तो यहाँ पे बाई करना ज़्यादा अकलमंदी नहीं होगा, लिक्विडिटी ग्रैब भी नहीं है, फ्लैट लो के ऊपर जाएगा, इक्वल लोज भी है, तो प्रॉब्लम फंस सकता है, प्रॉब्लम में आ सकते हैं हम बैंक निफ्टी में। और ये चीज़ जो है ना, ये एक इक्वल लोज जैसा है, ठीक है, ये इक्वल हाई दिखा रहा है यहाँ पे, ये इक्वल लोज जैसा है, तो हो सकता है अगर नीचे ओपन होता है एक बार लेके ऊपर गया के फिर आया, तो ये वाला चीज़ भी आप लोग देख लीजिएगा जो जिन्होंने लिक्विडिटी वाला चैप्टर देखा है। तो फ्लैट ओपन होकर ऊपर मैं कुछ नहीं करूंगा, ऊपर से रिजेक्शन पे मैं शॉर्ट कर सकता हूँ, ठीक है। और गैप अप गैप डाउन की बात कर लेते हैं, अगर गैप अप ओपन होता है 800 के नीचे तो कहीं ना कहीं मैं वेट करूंगा फ्रेश PRICE ACTION का, एम बनाएगा तो नीचे ऊपर की तरफ चलता रहेगा तो वेट करूंगा 800 के आसपास से लिक्विडिटी ग्रैब तो ओके, अगर यहाँ पे आकर रिएक्शन देके फिर ऊपर जाता है PRICE ACTION बना के तो मैं ऊपर, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा गैप अप पे, बहुत बड़ा गैप अप इग्नोर कर दूंगा या प्रॉफिट बुकिंग सेटअप पे एक बार ट्रेड ले सकता हूँ। बहुत बड़ा गैप डाउन, बहुत बड़ा गैप डाउन डायरेक्ट 270 के आसपास एक बार मैं प्रॉफिट बुकिंग पे बाई करना पसंद करूंगा, हो सकता है सेकंड हाफ में फिर फॉल आ जाए, ठीक है। 270 के नीचे इतना बड़ा गैप डाउन ओपन होगा तो ट्रेड नहीं कर सकते हम, बिकॉज एक पैनिकनेस Market पे आ सकता है। अच्छा, छोटा मोटा गैप डाउन ये बीच के अंदर, ये बीच के अंदर अगर गैप डाउन ओपन होता है तो थोड़ा सा देखना पसंद करूंगा, हो सकता है थोड़ा और Market प्रेशर में आके सेकंड हाफ में खींच दे और फ्रेश पोजीशन उसके बाद बनाए, तो मैं एक प्रॉपर पुल बैक का वेट करूंगा, पुल बैक के बाद मुझे रिजेक्शन मिलेगा तो मैं वहां पे शॉर्ट कर सकता हूं, अदरवाइज नहीं, ठीक है। ये हो जाएगा बैंक निफ्टी का सारा possible situations. Now let's go and check Nifty. Nifty में कहां पे हम कैसे ट्रेड कर सकते हैं। Similar kind of story, Nifty में ऊपर से एक ट्रेंड लाइन जा रहा है, नीचे में ये लेवल मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है जो कि हो जाएगा 22,095, मेरे लिए एक बहुत प्यारा लेवल होने वाला है। इसके नीचे मुझे एक क्लोजिंग चाहिए, ठीक है। लेवल कैसे निकाल रहा हूं मैं, बहुत ADVANCE PRICE का है ये, अभी बताने जाएंगे तो डेढ़ दो घंटे का हमें एजम्पशन, मतलब सिर्फ और सिर्फ ऑब्जर्वेशन लग जाएगा कैसे क्या होता है, ठीक है। तो 22,095 मेरे लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट लेवल होने वाला है। अगर फ्लैट ओपन होता है निफ्टी, फ्लैट ओपन के ऊपर जाता है, आई विल वेट. हो सकता है अगर मुझे ये ट्रेंड लाइन से फिर से एक बार रिजेक्शन मिले मैं एक बार सेल कर सकता हूँ। इनकेस अगर यहाँ से रिजेक्शन नहीं मिला और कहीं ना कहीं इसके ऊपर जाकर कैंडल क्लोज कर दिया तो हम मान के चलेंगे चलो PRICE ACTION भी थोड़ा ऊपर साइड का है और साथ ही साथ ट्रेंड लाइन के ऊपर भी क्लोज कर रहा है, तो वहां पे मैं थोड़ा सा क्वांटिटी बाई कर सकता हूँ। ये फिर से ये सारे एरिया के आसपास तक और जो भी ऊपर में इंबैलेंस पड़ा हुआ है वहां तक, ठीक है। ये हो जाएगा इनकेस अगर एक्सक्यूज मी फ्लैट ओपन होके निफ्टी ऊपर जाता है। इनकेस फ्लैट ओपन होकर ऊपर ना जाके नीचे आता है बैंक निफ्टी, तो 22,095 के नीचे एक कैंडल क्लोज चाहिए मुझे। यहाँ पे मैं तुरंत जाते ही नहीं निकलूंगा, आई मीन ट्रेड में नहीं घुसूंगा, मुझे एक कैंडल क्लोज चाहिए, एक मुझे कैंडल क्लोज मिलेगा। और एक चीज, गैप डाउन ओपन हुआ, ग्रीन कलर का कैंडल ऊपर क्लोज हो गया, फिर तो कोई फायदा नहीं है। मतलब 22095 के नीचे एक कैंडल क्लोज चाहिए, भले वो ऐसा कैंडल क्लोज करे चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कैंडल क्लोजिंग मुझे चाहिए तो मेरा कंफर्मेशन आ जाएगा, Market आप नीचे की तरफ जा सकता है 22,000 तक, और उसके बाद जो इक्वल लोस पड़ा हुआ है 218676 के आसपास तक, तो मैं वहां पे शॉर्ट साइड का बारे में सोचूंगा, कैंडल क्लोज कर देगा। अब मुझे जहां से रिजेक्शन मिलेगा, ऊपर से मिलेगा, ऊपर से शॉर्ट कर दूंगा, रेंज बना के तोड़ेगा तो रेंज बना के शॉर्ट कर दूंगा, अगर तुरंत वहां पे मोमेंटम पे जाएगा तो मोमेंटम में भी शॉर्ट कर दूंगा। वो डिपेंड करेगा आपका एंट्री और आपके एंट्री एग्जिट मेथड्स पे, ठीक है। एंट्री एग्जिट मेथड बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको सीख लीजिए, क्योंकि जोन एक बार आपको निकलना जब आ जाएगा, मान लेते हैं ये एक जोन है, आप कहां से बाई करेंगे, कहां, यहां से भी Market घूम सकता है, यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी, यहां से भी लिक्विडिटी लेके भी रेंज बना के भी आपका एंट्री जो जहां पे होगा आपका ट्रेड को वो डिफाइन करेगा, ठीक है। तो फ्लैट ओपन होकर हमने दोनों साइड का डिस्कस कर लिया। अब गैप अप गैप डाउन की बात कर लेते हैं। इनकेस अगर गैप अप ओपन होता है ये स्विंग के ऊपर, जो कि 170 के ऊपर अगर गैप अप ओपन होता है तो एक शॉर्ट कवर आ सकता है, शॉर्ट कवर तो नहीं बोलूंगा, एक फ्रेश बाइंग आ सकता है। इनकेस अगर 176 के ऊपर गैप अप ओपन होता है और पहला 15 मिनट का कैंडल सस्टेन कर जाता है 176 के ऊपर और ट्रेंड लाइन के ऊपर भी क्लोजिंग कर दिया, तो वहां पे और शॉर्टिंग के बारे में मत सोचिए, एटलीस्ट फॉर कल अच्छा खासा Market खींच सकता है ऊपर की तरफ, ठीक है। बहुत दिनों से साइडवेज चल रहा है, दो दिन हो गया साइडवेज चल रहा है और इस दिन अच्छा खींचा था, उसके बाद साइडवेज आ रहा है, तो कहीं ना कहीं एक फिर से मोमेंटम आ सकता है। इनकेस अगर गैप अप ओपन होता है और कैंडल क्लोज करता है 176 और ट्रेंड लाइन के ऊपर जाके, ट्रेंड लाइन के नीचे भी चलेगा लेकिन 176 के ऊपर कैंडल क्लोज करना चाहिए और उसके ऊपर निकलना चाहिए, मतलब एक पंद्रह मिनट बीस मिनट अगर सस्टेन कर दिया तो मैं वहां पे बाइंग साइड के बारे में सोच सकता हूँ, गैप अप पे, छोटा मोटा गैप अप पे। ओके, बहुत बड़ा गैप अप ट्रेंड लाइन के ऊपर तो मुझे कोई रिट्रेसमेंट चाहिए, because otherwise freshly वहां पे बाई करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। बहुत दिनों से Market इस तरह का गैप अप वगैरह सिनेरियो नहीं दिखाया, तो मैं डे लो का लिक्विडिटी हंट कर सकता हूँ नंबर वन। अदरवाइज मैं देखूंगा अगर रिट्रेस करा उसके बाद डे हाई को तोड़ रहा है तो मैं एक बार बाई कर सकता हूँ, ठीक है। इनकेस अगर गैप डाउन ओपन होता है, कहाँ पे ओपन होता है, ट्वेंटी टू थाउजेंड के आसपास से ओपन होगा, मैं एक बार बाई कर सकता हूँ यहाँ से, because मैं एक बार यहाँ से बाई कर सकता हूँ, एफवीजी है, गैप डाउन भी ओपन हो रहा है तो एक थोड़ा सा प्रॉफिट बुकिंग आ सकता है, सेकंड हाफ में मैं फिर से शॉर्ट कर सकता हूँ। और अगर ट्वेंटी टू थाउजेंड के नीचे ओपन हो रहा है तो फिर मैं कुछ कर नहीं सकता, और अगर मिडिल में ओपन होता है तो मैं वेट करूंगा डे लो का लिक्विडिटी या डे हाई का लिक्विडिटी स्वीप का, उस, या फिर आ, कोई रिट्रेसमेंट का, या फिर कोई प्रॉपर रेंज का, because ये बीच में इंटरनल स्ट्रक्चर में फंस जाएगा निफ्टी, हमें उतना अच्छा ट्रेड मिलेगा नहीं, तो मैं इग्नोर करना ही पसंद करूंगा, ठीक है। अच्छा, ये हो जाएगा सारा पॉसिबल सिचुएशंस निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए। आशा करता हूँ वीडियो अच्छा लगा, शॉर्ट एंड क्रिस्प रखा है ताकि हर एक लेवल्स के साथ आप लोग वाकिफ रहे और कल के लिए अच्छी तरीके से आप ट्रेड प्लान कर सके। नीचे INSTAGRAM और TELEGRAM का लिंक दिया हुआ है, जाके एक बार जरूर चेकआउट कीजिए, बहुत अच्छी तरीके से मैं वहां पे अपडेट करने की कोशिश करता हूँ। MENTORSHIP प्रोग्राम का लिंक भी नीचे दिया हुआ है, जाके एक बार कूपन कोड को यूज कीजिए स्टूडेंट। ये जो कूपन कोड है ये स्टूडेंट्स के लिए था, लेकिन बहुत रिक्वेस्ट के बाद मैं यहाँ पे सबके लिए अलाउ कर, मतलब ओपन कर रहा हूँ, तो ले लीजिए। मैक्सिमम ये कल तक रह सकता है। स्टूडेंट कूपन कोड है S T U D N T, आपको बहुत पॉकेट फ्रेंडली प्राइस में एडवांस चीज़ें इतना कम में, कम तो क्या शायद कहीं पे आपको मिलेगा भी नहीं। आप लोग एक बार खुद का रिसर्च जरूर कीजिए, मेरे बात पे भरोसा करने की जरूरत नहीं है। Do your own research and then select for yourself. Follow us, stay with the channel, levels पे काम कीजिए, पैसा बनाइए, उसी पैसे से सीख लीजिए, खुद पे इन्वेस्ट कीजिए और उसको री इन्वेस्ट के हिसाब से कंपाउंडिंग ग्रोथ पे मजा देखिए। चलिए वीडियो को यहाँ पे खत्म करेंगे। वीडियो अच्छा लगा तो do like share and subscribe. तब तक के लिए ट्रेड स्मार्टली और मिलेंगे कल।